नमस्कार दोस्तों, डीडी रियाक के एक और एक्षिन वीडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं वालो, तो आज का जो वीडियो है, वो बहुत संसिटिव है, और बहुत जरूरी है कि ये वीडियो आखिर तक देखा जाए, और इस वीडियो को दूर दूर तक फैलाया जाए यसलिए जरूरी है क्योंकि ये रियलिटी है, वीडियो का टैटल है, वाई दसाबरमत्य रिपोर्ट इस बेंचमार्क फिल्म फॉर दे ट्रू इंडियन्स, अब साबरमत्य रिपोर्ट तो आप लोंको पता ही होगी, नहीं पताता हूँ, मैं बताता हूँ, गोधरा कांड क बाद जो हुआ, उस पर भी शामिल, लेकिन आज तक देश से गोधरा कांड का सच छुपाया गया है, थोड़ी मोड़ी जानकारिया इधर उदर से मिलते रही है, लोग मीडिया में कहते हैं, लेकिन इतने पुखता तरीके से और इतने बोल्ड तरीके से ये बात अभी तक क पारे गया, कैसे ट्रेन को जलाया गया, कैसे वो 69-60 लोग सिंदा जल गया, जिसमें बच्चे थे, और उसके बाद जो हुआ, उसकी चर्चा तो पूरी दुनिया करती है, पाकिस्तान और ये वो सब करते हैं, गुजरात में क्या हुआ, गुजरात में क्या हुआ, लेकिन को गोदरा कांड को रिखंकित करती वो फिल्म जेते चूने तक का साहसाच तक कोई नहीं कर पाया था, आज वो फिल्म रिलीज हो गई, पर अपने रिलीज से पहले ही ये फिल्म लडाई की जड़ बनी हुई है, जो चीज़े मुझे बुरी लगती थी, वो एक्चिली बुरी लोग कहते हैं मुसल्मान खत्रे में, कोई खत्रे में में, सब सही चल रहा है, फिल्म के एक्टर को धंकिया दी जा रही, मैं बस इतना कहना चाहता हूँ, और खास तोर के उन लोगों को, जिन्होंने मुझे डराने की कोशिश की है, धंकाने की कोशिश की है, ऐसा क्या रिपोर्ट राश्च्वादी नेरेटिव के फिल्मों के बीच एक बेंचमार्क फिल्म है, जिसे अवश्य देखना चाहिए, जानने के लिए वीडियो को अंतर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें देखे हम किसी साधारन फिल्म की बात नहीं कर रहे हैं, साबरमती रिपोर्ट एक असाधारन फिल्म इसलिए हो जाती है, क्योंकि एक ऐसे टॉपिक पर बनी है, जिसने भारत की राजनीती को बदल कर रखती है, जिसके प्रतिशोद में हुई घटनाओं ने एक व्यक्ती प रामलाला के दर्शन करके वापस आ रहे थे, जिनके जीवन की कीमत केवल इतनी थी, कि राजनीती और मीडिया ने उसे जलने वाली की खुद की गलती पता दिया था, और जिनका जीवन इतना छोटा था, कि जीविच जलने वालों में दस बच्चे थे, ये फिल्म देखना क रहे हैं, टाइमसनाओ के अनुसार भी विक्रांत मैसी का काम धासू है, साथ में रिदी डोगरा एकदम फिट बैट रही है बर्खा दत के रोल में, और राशी खन्ना स्टेंड आउट करती हैं, टाइमसनाओ वाली भी यही बता रहे हैं, कि साबरमती रिपोर्ट उस समय के UPA गठ बंदन और उनके द्वारा रचे गए कोचक्रों की धज्या उना रही है, इसके अलावाट ट्विटर पर भी काफी लोगों ने फिल्म को आई ओपनिंग बताया है, ऐसा रिपोर्ट किया है रिपबलिक ने, पर अब मेरा परसनल रिव्यू बताता हूं इस फिल्म का देखें मेरे अनुसार भारत में लोग इतिहास को किताबों से अधिक फिल्मों से कंज्यूम करते हैं, जो धाकापात इतिहास में है ही नहीं, पर फिल्मों में दिखाया गया है तो सत्य ही होगा ये मानने वालों की भी कमी नहीं है, ऐसे में साबरमती रिपोर्ट गोधरा क को तोड़ कर रख दिया है पर सर्प्राइस पैकेज रिदी डोगरा है जो बर्खा दत के मीन अवतार में घुस गई धोटी मोटी कमियों को इग्नोर करके फिल्म उस घटना को जानने के लिए दिखे जिसे धर्ती में गार दिया गया था जिस घटना से भारत हमेशा के लिए बदल गया था और जो घटना आज तक नई घटना को जन्म दे रही है फिल्म कितना पैसा कमाईगी यह तो मैं नहीं जानता पर ऐसी फिल्म का सपोर्ट अवशक है ताकि और लोगों को मोटीविशन मिले उन सब्जक्ट को उठाने का जिने चूने से भी मना किया गया है वो और इन एप्लिकेशन में से एक बेहुद एजी तू यूद एप्लिकेशन है मार्केट वॉल यह एक सेभी रेजिस्टर अप्लिकेशन है जिसमें आप फ्री में अकाउंट खोल सकते हैं लाइफ्टाइम ट्रेडिंग करने के लिए वो भी एक्सपर्ट की हेल्प के साथ कई यान्य अप्लिकेशन से इस काम के लिए 300 रुपे ले रही हैं चलिए मैं आपको दिखा ही देता हूँ यह मैंने खोला Market Wolf का एप और पिन डालकर लॉग इन कर दिया अब Easy Way to Trade वाला आप्शन मैंने सिलक्ट कर दिया जहां मुझे पता चलता है कि मुझे किसमे ट्रेड करना है चलिए मैं बैंक निफ्टी वाला आप्शन जो है उसे चूज करता हूँ यहां दिखने यह ट्रेंट्स देखकर लगता है कि यह नीचे जाएगा अब एक अमाउंट डिफाइन करके मैं चूज करूँगा डाउन ऑप्शन और लास्ट टैप में चूज करना है फास्ट या फास्टर प्राफिट्स ज्यादा रखने के लिए लेट्स चूज फास्ट प्राफिट्स और बस हो गया अब यहां मैं अपना ट्रेड मॉनिटर कर सकता हूँ देखें मार्केट वुल्फ में आप आप्शन के अंदर केवल 999 रुपे से ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं जिसके लिए बाकी एप्स आपसे तीन गुणा पैसे ले रही हैं इस एप में इन बिल्ट स्टॉप लॉस नाम का फीचर आपको जादा नुकसान से बचा देता है वो भी आटोमेटिकली यहां आप अपने लाइव ट्रेड को लाइव मॉनिटर भी कर सकते हैं और यह देखिए कितनी आसानी से 1541 रुपे का प्रॉफिट बुक हो चुका है विदिन मिनिट्स मार्केट वुल्फ की एक डेडिकेटिट टीम है जिसमें सैवी रजिस्टर आनलिस्ट आपको हर रोज फ्री में रेकमेंडेशन्स देते हैं विच मेक्स मार्केट प्रेडिक्शन्स एजी और सबसे इंपॉर्टन बात इनकी ब्रॉकरिच फीज पूरी मार्केट में वन अफ ता लोएस्ट है सरल शब्दों में हर तरह से फाइदे की डील है और भाई साब जब फाइदा होई रहा है तो जल्दी से लेलो इस फाइदे को अप्लिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है अभी के अभी डाउनलोड करो और यूज करो बाकि साबरमती एक्स्प्रेस में क्या हुआ था 2002 में और साबरमती रिपोर्ट जैसी फिल्में क्यों आवशक है क्यों ये फिल्म एक बेंचमार्क की तरह यूज की जा सकती है वो आगे देखते है 27 फरवरी 2002 एक ऐसा दिन जो भारत के इतिहास में वर्षो तक याद रखा जाएगा जब जब कोई एहमदाबाद में हुए की बात करेगा जो 2002 में हुए थे तब तब गोध्रा की बात भी होगी पर गोध्रा में ऐसा हुआ क्या था इस प्रशन के ना कई उत्तर है क्योंकि जूट को जब जब न्यूस्टेनर्स के माध्यम से सच बताकर बताया जाता है तब तब जूट भी सच लगने लगता है तो चलिए अब गोध्रा की असली कहानी सुनते हैं फरवरी 2002 में भगवान राम के हजारो भत जिन्हें राम सेवक या कार सेवक के रूप में जाना जाता है वो विश्व हिंदू परिशत के कहने पर गुजरात से अयोध्या जाते हैं पूर्ण आहूती महायग्व नामक समारों में भाग लेने के लिए फिर अयोध्या का कारेक्रम समाप्त करने के बाद 25 फरवरी को तीर थियात्री और कार सेवकों का लगभग 1700 लोगों का समूः अयोध्या से साबरमती एक्सप्रेस में बैठ कर एंदाबाद के लिए रवाना हो जाता है साबरमती एक्सप्रेस 27 फरवरी 2002 की सुभा सुभा साड़े साथ बजे गोध्रा रेल्वे सेशन पहुंच जाती है गोध्रा से जुड़े हर वर्जन में न यहां तक की कहानिया आपको सेम मिलेगी लेकिन इसके बाद वर्जन बदलने लगते हैं एक वर्जन कहता है कि ट्रेन न तृशूल और लाठियों से लैस कारेकरताओं से भरी हुई थी जो गुजरते हर स्टेशन पर उतर उतर कर हिंदुत्व के नारे लगा रहे थे कई यात्री इससे परिशान हो रहे थे पर फिर भी चुप बैठे थे अब भई गुंड़ों से कौन बहस करे कुछ ऐसा सा इनका वर्जन था अब वो आगे ये भी कह रहे थे कि नारे लगाने वालों ने ना ट्रेन की सभी रिजरूट सीटों पर कबजा कर लिया था अब भई गुंड़ा तो यहां तक बता दिया गया था अब गुंड़ई दिखानी भी तो थी तो फिर बताया गया कि गोध्रा पहुंचकर एक मुस्लिम लड़की के साथ इन कार सेवकों की द्वारा छेड़ चाड़ की गई और उसे ट्रेन में खीचने की यानि उसे किर्नैब करने की कोशिश की गई फिर दूसरा वर्जन कहता है ने ने भई देखो छेड़ चाड़ का तो हमें पता नहीं पर कोच S6 में न एक मुस्लिम चाय विकरेता था जो वहाँ पर चाय बेच रहा था लेकिन कार सेवकों ने उस मुसलिम चाय विकरेता को अपमानित किया और उसे धक्के मार मार कर कोच से बाहर निकाल दिया और उसके पैसे भी नहीं दिये पिर तीसरा वर्जन आता है और कहता है कि भाई कार सेवक ना ट्रेन की छट पर चड़े और छट पर चड़ने के बाद मुस्लिम महिलाओं को देख देखकर अभद्र इशारे करने लगे जिससे भाई भीड भड़क गई तो दिक्कत हो गई और ये वर्जन कहता है कि जो तीनों चीजे मैंने आभी आपको बताई है ये तीनों की तीनों चीजे सही हैं और कार सेवक ने सब कुछ ऐसा ऐसा किया था जिसके कारण एक भीड भड़क गई और पत्थराव होने लगा ट्रेन के अंदर और बाहर दोनों जगा से मतलब हर कहा इन में से कोई भी वर्जन सही नहीं था अब ट्रेन ना साथ बचकर 48 मिनट पर गोजरा स्टेशन से रवाना हो जाती है लेकिन कुछ यूब को द्वारा चेन पूलिंग करके ट्रेन को रोक लिया जाता है कारण ये बताया जाता है कि कुछ लोग प्लैटफॉर्म पर ही रोक दिया गया तो वो पीछे मुड़ कर देखता है तो ट्रेन पर बहुत सारे लोग पत्थर भेग रहे होते हैं और उसके तुरंत बाद S6 कोच में आग लग जाती है पर ये आग लगी कैसे अब इस आग लगने के भीना कई सारे वर्जन्स बनाए गए राज्य सरकार ने जिस धलान वाली जगा पर रेलगाडी रुकी हुई थी वहां पर न एक उंचा बांध है जमीन इस तर से बांध की उंचाई करीब 12-15 फीट की है बांध की उंचाई और जिस उंचाई पर रेलगाडी खड़ी थी उसे ध्यान में रखते हुए कोई आग का गोला वहां पर नहीं फेख सकता था ये बात मानी गई फिर 2006 मिना रेलवे की रिपोर्ट आती है और तब लालू रेलवंतरी हुआ करते थे और उसमें एक और वर्जन बताया जाता है जो कि दे हिंदू की मासिक मैगजीन दे फ्रंट लाइन में भी छपा हुआ था उन्होंने लिखा था कि ट्रेन में लोगों ने भोजन पकाने के लिए स्टोफ जला रखा था जिसमें केरोसीन था जिसके कारण आग लग गए साथ-साथ ये भी लिखा गया था कि सिगरट से भी आग लग सकती है यानि जो ट्रेन में हुआ जो आग लगी वो एक एक एक्सिडेंट था लेकिन अगर अत्यंत ज्वलंशील तरल का इस्तमाल किया गया था अगर स्टोव वाली स्टोरी सही थी तो स्टोव में एक दो लीटर कैरोसीन आ सकता है साथ लीटर कैसे आया आज तक कोई उत्तर नहीं दे पाया वहीं एफसल यानि फॉरेंसिक स्टडी लैब उनकी रिपोर्ट में निश्कर्श ये निकला कि सीट नमबर 72 पर खड़े किसी व्यक्ति ने कोच में आग लगाने के लिए बड़े मुह वाला कंटेनर खोला और उस साथ लीटर पेट्रोल किसने डाला और आग किसने लगाई अब इसके विना दो वर्जन आते हैं एक वर्जन कहता है कि मोदी या गुजरात सरकार के इशारे पर आग लगाए गई यानि इसे इंसाइड जॉब बोला गया और मोदी ने ऐसा इसलिए कराया क्यूंकि वह 2002 वा परेड़ नहीं कराएं पर यह सच नहीं था सच यह था कि उस समय के ज्रनलिस्ट ने जो की गुदी मीडिया नहीं थे उन्होंने जूट इतना बोला इतना बोला कि आज भी लोगों को ये लगता है कि शभो को परेड कराया गया था लेकिन सुप्रिम कोट ने केटेगोरिकली बोला कि शभो को परेड नहीं कराया गया था फिर 2011 में ही कोट ने ये भी क्लियर कर दिया कि ये कोई inside job नहीं थी यानि इसमें मोदी या गुजरात सरकार का हाथ नहीं था अब एक्सिडेंट भी नहीं था, इंसाइड जॉब भी नहीं थी तो क्या था? तो कोट ने पाया कि ये पूरी की पूरी एक प्री प्लैंड कॉंस्पिरेसी थी जिसमें स्टेशन के पास वाले अमन गैस्ट हाउस में एक रात पहले पैटरोल को रखवाया गया था और वही पैटरोल ट्रेन की बोगी में डाला गया जब ये सब कुछ हो रहा था तब पास की मज़िस से कुछ नारे लगाये जा रहे थे और कोट ने बोला कि नारों से साफ साफ मोटिव का ना पता लग रहा था और फिर जजज साब ने एक ऐसी बात बोले जो आज हम सब को पता होनी चाहिए जजज साब बोले कि मात्र गोधरा गोधरा में 1965 से 1992 के बीच में ऐसे 10 इंसिडेंट्स हैं जब समुदाय विशेश ने हिंदूओं को चिन्हित करके उनके घरों या दुकानों के साथ वही किया जो साबरमती ट्रेन के साथ किया अब जैसा हमने इस अध्याई में देखा कि कितने सारे वर्जंस बताये गए वास्तविक्ता को चुपाने के लिए तो कैसे वास्तविक्ता को कई वर्षों तक चुपाया गया आईए जानते हैं अगले चैप्टर में तो अब तक आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि उस दिन उस रेल के डब्बे में क्या हुआ था लेकिन आप मैं आपको बताता हूँ कि उसे मीडिया ने किस प्रकार से कवर किया था 20 जुलाई 2002 फ्रंट लाइन दहिंदू की ना ये मैगजीन है इसमें एक आर्टिकल आता है उसे देखिए जिसमें ट्रेन के बाहर से आग लगने की बात को ना सिरे से खारिज कर दिया जाता है और बोला जाता है कि ट्रेन को आग किसी ने अंदर से लगाई थी यानि कार सेव को ने लगाई थी और इसका तर्क पता है क्या दिया गया इसका तर्क ये दिया गया कि भाई ट्रेन के बाहर तो तक रहे थे और उसी कारण से ट्रेन के डबो को ना अंदर से बंद कर लिया गया था दरवाजे बंद थे अब जब अंदर से दरवाजे बंद थे तो आग कोई बाहर से कैसे लगा के लिए एक और आर्टिकल लिखा, एक मार्श 2002 को सिधार्थ वर्द राजन एक आर्टिकल लिखते हैं, और उसमें वो बताते हैं कि आधिकारिक जांच ये निर्धारित करेगी, कि कार्शेवकों पर जो हमला हुआ है न वो जान बूझ कर किया गया है ट्रेन में या नहीं, ल इसमें वो गुजरात दंगों में समुदाय विशेश की लोग कितने मारे गए थे, उसकी संख्या बताते हैं, और जो संख्या होती है वो एक्चुल से दुगनी होती है, और साथ साथ सिधार्थ वर्द राजन ऐसा दिखाने का भी प्रयास करते हैं, कि उस हमले में हिंदू उन्हें कहा था कि ट्रेन में जो आग लगी न, वो ऐसे ही नहीं लगी, उसे समुदाय विशेश ने लगाया था, फिर 6 मार्च 2002 को वाशिंग्डन पोस्ट ने पूरा दोश हिंदूओं पर मन्ध दिया, लिखा गया कि एक्शन हिंदूओं का था, और रियक्शन दूसरी सम जबकि हुआ इसका ठीक विपरीत था, फिर 2005 में नियॉक टाइम्स एक लेख लिखता है, जिसमें वो इस आग का कारण बताता है दुर घटना को, ना कि भीड को, नियॉक टाइम्स जांच कमीटी की रिपोर्ट को आधार मान कर लिखता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जो हिंद के उन दस बच्चों 27 महिलाओं के बारे में नहीं सोचा, जो जुलस गए और अगर हम बॉलिवूड की मूवीज की बात करें न तो गुजरात दर्व पर न बहुत सारी फिल्में बनी हैं, परन्तु किसी ने भी साबरमती रिपोर्ट से पहले उन 69 लोगों के बारे में बात बैंक नाराज हो सकता था, 2014 में कोट के द्वारा नरेंद्र मोधी को गुजरात दंगो पर क्लीन चिट दे दी गई, उसके बाद राहूल गांधी ने कहा कि कोट का ये निर्णे न जल्दवाजी का निर्णे है, लेकिन राहूल गांधी को आज तक भी साबरमती एक्स्प्र कर लेती हैं, अरविंद के जरिवाल भी गुजरात दंगो के गुनेहकारों को सजादे लाने की बात करते हैं, लेकिन शायद उनके लिए कार्शेवकों या उनके पतनी या बच्चे आम आदमी नहीं हैं, इसलिए उन्होंने आज तक इनके लिए एक वयान नहीं दिया, तो गर इसका कभी जिक्र हुआ, तो गुजरात के दंगों से इसको ढख दिया गया, और सारा का सारा दोश हिंदूओं पर ही लगा दिया गया, अब आगे ये देखते हैं कि कैसे ये फिल्म, यानि साबरमती एक्ष्प्रेस, नैशनलिस्ट फिल्मों की भीड में एक बेंचमार नैरेटिव बदल दिया, आप सोचो कि किस तर नैरेटिव बदला गया, NCRT की किताब में लिखा गया, कि जी औरंग जेब ने मंदिरों को बनाने के लिए पैसे दिये, हमारी NCRT की बुक में, ठीक है जी, तो एक साब है, उन्होंने आर्टिया लगाई, कि भाई, बताया ज आए कि NCRT की बुक में जो ये लिखा हुआ है, उसमें लिखा गया है, कि औरंग जेब ने मंदिरों के निर्मान के लिए पैसे दिये गया, इसका रफरेंस क्या है, कहीं पर लिखा हुआ है, कहीं पर कोई शिलालेख मिला, कोई दस्तावेज मिला, जहां पर इस बात का जिक रहे हैं, आपको पताए कि RTA के जवाब में क्या है, NCRT से? बोलों कि नहीं, इसका कोई अधार नहीं, तो भही बिना आधार के बात कैसे लिख दी कहीं, आप हिस्टरी को बिना आधार के बिना रेफरेंस के कैसे पढ़ा सकते हों और कैसे बता सकते हों, आपने फेक बात ल पढ़वादी, उसको अच्छा बताने के लिए नेरेटिव सिट किया गया, ने तो बताया ना कि कहां लिखा है, उस समय के मुगलकाल के किताबों में कहां लिखा है याँ पर, कहीं तो कोई एक बात लिख्योंगे, कहीं तो इसका जिकर आया हुगा, कि और इंजिब में फलान लेकिन अब इस सारी चीज़ें बगल रही है मैं सावर में थी रिपोर्ट को राष्टवादी फिल्मों की दुनिया में एक बेंचमार क्यों कह रहा हूँ वो बताता पर ये आउट औन आउट कॉमर्शल फिल्में नहीं थी, इन में डॉक्यमेंटरी वाले एलिमेंट्स काफी थे इसके अलावा हम दो हमारे बार आई जो मुस्लिम पॉपॉलेशन एक्स्प्लोजन जैसे गंभीर मुद्दे पर बनी थी आखिर पलाइन कब तक जैसी फिल्म वक्फ जैसे अट्रोशियस मुद्दे को रेखांकित करने के लिए बनाई गई थी अजमेर 92 बनाई गई थी, अजमेर शरीफ में 1992 में हुए महिलाओं के यौन शोशन के बारे में और कनवर्जन जैसी फिल्म बनाई गई थी लव जैसे के मुद्दे पर इन में से अधिकांश का तो नाम भी आपने नहीं सुना हुआ, जाधतर फिल्में इतनी बेकार थी नैशनलिस्ट फिल्मों के नाम पर पैसा कमाने की ट्रिक थी और ऐसी और भी कई फिल्में बनी हैं और इन फिल्मों ने राष्टवादी नेरेटिव को मजबूत करने के स्थान पर कमजोर ही किया है सिंगम 3 जैसी फिल्में ऐसे बनाई गई हैं जैसे कि BJP के द्वारा स्पांसर कर दी गई हूँ एसी स्थिती में नेरेटिव की लडाई में हम 3 कदम आगे जाते हैं तो 4 कदम पीछे हट जाते हैं क्योंकि इन फिल्मों में से कई की प्रस्तुती में सुक्ष्पता का आभाव है और निर्माता ये भूल जाते हैं कि माध्यम ही संदेश है जदे हॉलिवूड में 1993 में बनी शिंडलर्स लिस्ट आज भी हॉलोकास्ट और उसे प्रभावित यहूदी समुदाय के प्रती विश्व द्रिश्टिकोन को प्रभावित करती है इसका संदेश शिंडलर्स लिस्ट वन अफ माई फेवरिट फिल्म और ये फिल्म आप देखेंगा आपको समझ में आएगा कि यहूदियों के साथ क्या हुआ था हॉलोकास्ट क्यूं उसे याद रखा जाना चाहिए बहुत कुछ सिखाती है वो फिल्म तो इतिहास का एक सबूत है फिल्म तो जिन्होंने शिंडलर्स लिस्ट नहीं देखिए प्लीज आप जाकर देखिए तब आपको समझ में आएगा कि कितनी जबर्र मुवी बनी थी इसका संदेश दर्शकों के सामने सीधे सीधे नहीं परोसा गया था बलकि बेहुत सूक्ष्मता के साथ पेश किया गया था ज ये फिल्म इतिहास के एक important मुद्य को cover करती है पर still documentary के रूप में नहीं बनी है एक crime thriller वाली feel देती है एक ऐसी फिल्म जो narrative बनाती है चोटी मोटी कमियो को छोड़ कर इस फिल्म को इसके topic के लिए देखना चाहिए जो उस मुद्य को रिखंकित करता है जिसे चूने से भी हमें मना किया गया था आप देखेंगे इस फिल्म को हमें कमेंट्स के माध्यम से बताएं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को शेयर अवश्य करें मारकेट वुल्फ पर अकाउंट खोलना एकदम फ्री है और इसके दो मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स है मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन और पिंट कमेंट में डाल दिया है अवश्य चले दिस्कों वीडियो खतम हो गया और यह फिल्म जरूर देखनी चाहिए देखिए कुछ चीजें इसलिए देखनी चाहिए कि आपको पता रहे कि सच्चाई क्या है उस देखिए फिर जाकर उस पर और रिसरच करिए अगर आपको उस फिल्म पर सवाल उठते हैं तो सवाल के जवाब तलाश ही और जवाब मिलेंगे आपको और बिल्कुत सभी जवाब मिलेंगे कन्फ्यूजन नहीं हो तो आज कर जो यह रोना मचा जाता ना यतने हुआ गुजरात दंगे हुए ऐसा हुआ वैसा हुआ उसके बाद फिर कभी गुजरात में दंगा नहीं हुआ ठीक है और दूसरा कि गुजरात के दंगे क्यों देखें समझें और उसके बाद उस पर निर्ना एकदम क्लियर है वहां पर अगर गोधरा नहीं हुआ होता अगर उट स्ट्रेंड में आग नहीं लगाई गई होती है तो फिर इतनी है तौबा नहीं मचती है हिंदुत्वा और यह और वह सब नहीं होता है लेकिन नफरत इत कि इस वीडियो को जादा दा शेयर करिए और फिल्म ज़रूर देखें सावर मती जाकर और अपने बच्चों को दिखाईए पता करिए उनको उनका दिमाग में भरिए कि देखो यह हुआ था सच्चाई जानना बहुत ज़रूरी है बहुत ज़रूरी है सबको पता होना हो यह चिनगारी दुबारा न भढ़के यह आग दुबारा न लगाई जाए क्योंकि अगर आग लगेगी तो उससे बड़ी आग जलेगी और फिर उस आग में सब जलेगी और जो ताकतवर होगा फिर देखी जाए लेकिन यह हल नहीं है हल है कि उस चिनगारी को लगने ही नहीं है जाए उस आपको नहीं लगाया जाए अब डिपंड नहीं है आप लोगों पर करता है आप बदाएए आप क्या कहते हैं कि ऐसे फिल्मों का आना जरूरी है कमेंड में जरूर बताईए जल्दे मिलता हूं एक और ने भी लोग साथ नमस्कार जाहिए तो अगर आप कर चाहते हैं मुझसे बात करना मुझसे को सवाल पूछना तो fan call पर आप मुझसे connect हो सकते हैं- defending आप अपने हिसाब से वहाँ पर जाकर time slauf book कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है फलाने time पर मुझसे बात करनी है लेकिन अब भी बता दूँ कि यह paid service है